एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। Friends, SSC GD admit card आ चुके हैं। हाँ फ्रेंड्स, आपके एक बार फिजिकल पोस्टपोन्ड होने के बाद दोबारा से आपके फिजिकल की डेट आ चुकी है। फ्रेंड्स, जो आपके फिजिकल है वो एक से एक से पंद्रह मई के बीच कराए जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलेगी फिजिकल के आपको एडमिट कार्ड कैसे कैसे डाउनलोड करने हैं, क्या क्या इंस्ट्रक्शन है जिन्हें आपको फॉलो करना होगा। फ्रेंड्स, मैं जब सीआरपीएफ की वेबसाइट पर गई तो मुझे ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देखने को मिले। चलिए पढ़ के देखते हैं क्या है इन, इन, इस इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन में। तो फ्रेंड्स, उम्मीदवारों को चार हालिया तस्वीरें और कम से कम एक फोटो युक्त पहचान प्रमाण जैसे driving licence, voter card, Aadhaar card, विश्वविद्यालय कॉलेज द्वारा जारी पहचान पत्र, परीक्षा केंद्र में मूल रूप से आयकर, पैन कार्ड ले जाना चाहिए। ऐसा नहीं करने पर उन्हें परीक्षा में उपस्थित होने की अनुमति नहीं होगी। फ्रेंड्स, ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर इसे इग्नोर करोगे तो फिर सीआरपीएफ आपको इग्नोर कर देगी, ठीक है? क्योंकि इसमें लिखा हुआ है कि जो उम्मीदवार जिनका फिजिकल है जिस डेट को, उस डेट को वो अपने चार फोटो लेकर के जाएंगे, एक पहचान पत्र लेकर के जाएंगे। पहचान पत्र आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, या फिर वोटर आईडी हो सकती है, या फिर आधार कार्ड हो सकता है, या विश्वविद्यालय या कॉलेज का कोई भी पहचान पत्र हो सकता है, या फिर आपका पैन कार्ड हो सकता है। इनमें से कोई एक लेके जाना है जिस पर आपकी डेट ऑफ बर्थ सही हो और उस पर आपका फोटो हो, ठीक है? वो आपको पहचान पत्र अपना लेकर के जाना है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको फिजिकल में उपस्थित होने की अनुमति नहीं दी जाएगी, ठीक है। एक और इम्पोर्टेंट यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है फ्रेंड्स आपके लिए कि जो भी हिल जो हिली एरिया वाले एस्पिरेंट्स हैं जिनको छूट दी गई है हाइट में, वो अपना वो वाला सर्टिफिकेट जरूर लेकर जाना, वो सर्टिफिकेट ले लेके जाना और उसकी एक फोटोकॉपी जरूर लेकर जाना। तो ये चारों आपको लेके जाने हैं, चार फोटोकॉपी अपनी लेके जानी है, एक अपना आईडी लेके जानी है कोई भी जिस पर आपकी डेट ऑफ बर्थ सही हो, ठीक है, और आपको अपना सर्टिफिकेट लेके जाना होगा, ओके। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देख लेते हैं, जब मैंने इसे क्रॉस किया जो ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है तो मुझे कुछ इस तरह से दिखाई दिया फ्रेंड्स, शारीरिक मापदंड वह शारीरिक दक्षता प्रवेश पत्र, ठीक है, यानी e admit card for PST PET। देख लेते हैं इसे पढ़ के क्या लिखा है। केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीआरपीएफ एसएसएफ मैं कांस्टेबल जीडी, आसाम राइफल्स में राइफलमैन जीडी और नारकोटिक्स कंट्रोल में सिपाही परीक्षा 2022, ठीक है। तो उसके लिए कह रहे हैं कि उनके एडमिट कार्ड आ गए हैं, ये इसमें बताया गया है फ्रेंड्स। चलिए अब नीचे वाला एक और नोटिस पढ़ लेते हैं। Status download Download call letter for PST PET और constable GD in central arm police force CAPF SSF rifleman GD in Assam rifle and sepoy in narcotics control bureau examination 2022 to be held. यहाँ पर देख सकते हैं कब से कब तक कराए जाएंगे आपके फिजिकल, 1/5/2023 से 15/5/2023, यानी 1 मई से 15 मई के बीच आपके फिजिकल फ्रेंड्स कराए जा रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको डाउनलोड कैसे करना है अपना admit card, for, for online applicant only, ठीक है। तो यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन आईडी डालनी है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है और वेरीफाई जो एक कोड दे रखा है इस बॉक्स में फिल कर देना है और सर्च कर लेना है। तो एक तो ऑप्शन ये है आपका अपना एडमिट कार्ड निकालने का, for online applicant only, registration, date of birth और कोड। अगर आपके पास रोल नंबर है, रजिस्ट्रेशन नहीं है, रोल नंबर है, तो अपना रोल नंबर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और यहाँ पर ये कोड डालेंगे, इससे वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन वो हो गया, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर रोल नंबर के द्वारा हो गया, ओके। तो रजिस्ट्रेशन से, रोल नंबर से, अगर ये भी नहीं है आपके पास तो आप कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे if you don't know your roll number, तो अपना नाम डालेंगे, उसके बाद अपना, अ, फ-, अ, यहाँ पर फर्स्ट फोर करेक्टर डालेंगे, ठीक है। उसके बाद फादर्स नेम डालेंगे, फिर उसके फर्स्ट फोर करेक्टर डालेंगे, फिर डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और फिर इस कोड को वेरीफाई कर देंगे और यहाँ पर सर्च कर लेंगे अपना एडमिट कार्ड, ओके। तो इस तरह से तीन ऑप्शन है आपके। अगर बाई the way आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं है, रोल नंबर भी नहीं है, तो अपने नाम से भी आप सर्च कर सकते हैं, नाम और फादर नेम से, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप सभी ज-, जल्दी से जल्दी अपने डा-, अ, देख लीजिए कब कब आपका फिजिकल है और तैयारी में अच्छे से लग जाइए। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं अपने फिजिकल की। आप सभी छक्का मार के आओ, ठीक है। छक्का से कम तो लगाना ही नहीं है, ठीक है, एकदम पार करना है और अच्छे से तैयारी करो। अभी टाइम है, 1 मई से है, तो अपने, अ, एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लो और अपनी तैयारी करते रहो। बाकी सेहत का, इम्यूनिटी का ध्यान रखना और ऐसी, ऐसी रनिंग मत करना कि आपके हाथ पैरों में चोट लग जाए और फिर कोई दिक्कत हो जाए, ठीक है। आराम से अपनी तैयारी करते रहो और बहुत सारी शुभकामनाएं आपको। Best of luck.